आपका स्वागत है हमारे चैनल Glance Academy पर। फ्रेंड्स, हम पढ़ रहे हैं Environment की घटना चक्र। चैप्टर है हमारा जलवायु परिवर्तन के परिप्रेक्ष्य में भारत की कार्य योजना क्या है। आइए स्टार्ट करते हैं। जून 2008 में, जून 2008 में तत्कालीन प्रधानमंत्री, उस टाइम प्रधानमंत्री कौन थे? मनमोहन सिंह थे, ने जलवायु परिवर्तन पर भारत की प्रथम राष्ट्रीय क्रिया योजना को जारी किया। 30 जून 2008 को जलवायु परिवर्तन पर भारत की राष्ट्रीय कार्य योजना का शुभारंभ किया गया। राष्ट्रीय कार्य योजना आठ राष्ट्रीय मिशनों पर ध्यान केंद्रित करती है। इसके तहत जो है आठ राष्ट्रीय मिशन दिए गए हैं। भारत के राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन कार्य योजना के अंतर्गत कौन कौन से आठ राष्ट्रीय मिशन हमारे देखते हैं। राष्ट्रीय सौर मिशन, राष्ट्रीय संवर्धित ऊर्जा बचत मिशन, राष्ट्रीय सतत पर्यावास मिशन, राष्ट्रीय जल मिशन, राष्ट्रीय हिमालयी परिप्रणाली परिरक्षण मिशन, राष्ट्रीय हरित भारत मिशन, राष्ट्रीय सतत कृषि मिशन, राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन कार्यनीति ज्ञान मिशन। इस योजना के तहत हमारे ये आठ मिशन आते हैं। सौर शक्ति नवीकरण, अपशिष्ट से ऊर्जा परिवर्तन, क्रमशः राष्ट्रीय सौर मिशन, राष्ट्रीय हिमालयी परिप्रणाली परिरक्षण मिशन तथा राष्ट्रीय सतत पर्यावास मिशन में शामिल है। जबकि नाभिकीय शक्ति या आणविक ऊर्जा, जबकि नाभिकीय शक्ति या आणविक ऊर्जा आपका इन आठ मिशनों में शामिल नहीं है। राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन कार्य योजना के तहत रेखांकित आठ मिशनों में से एक एक मिशन राष्ट्रीय हरित भारत मिशन वनों के उस प्रभाव को स्वीकार करता है जिसका जलवायु परिवर्तन शमन, वन पर निर्भर समुदायों की खाद्य सुरक्षा, जल सुरक्षा, जैव विविधता संरक्षण एवं आजीविका पर सुरक्षा के लिए के जरिए पर्यावरण को बेहतर बनाने पर पड़ता है। अक्टूबर 2015 में राष्ट्रीय ग्रीन इंडिया मिशन की राष्ट्रीय कार्यकारी परिषद की द्वितीय बैठक में देश के चार राज्यों ने, जब इसकी द्वितीय बैठक हुई तो देश के चार राज्यों ने, कौन कौन से राज्य हैं? मणिपुर, मिजोरम, केरल, झारखंड द्वारा प्रस्तावित संभावित योजनाएं एवं संचालनों की वार्षिक कार्ययोजना को मंजूरी दे दी गई। अक्टूबर 2015 में जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र संरचना सम्मेलन को सौंपे गए अभीष्ट राष्ट्रीय निर्धारक योगदान के तहत भारत ने अनेक घोषणाएं की। भारत की कार्य योजना के तहत आईएनडीसीसी के लक्ष्यों में वन एवं वृक्ष लगाकर कार्बन सिंक को बढ़ावा देना, प्रदूषण उपशमन करना, स्वच्छ ऊर्जा विशेषकर नवीकरण ऊर्जा को बढ़ावा देना, ऊर्जा दक्षता को बढ़ाना, ये सभी शामिल है।
भारत के आईएनडीसी प्रोग्राम कौन कौन से? सकल घरेलू उत्पाद उत्सर्जनों की तीव्रता को वर्ष 2005 के स्तर की तुलना में 2030 तक 30 से 35 प्रतिशत तक कम करना है इसका लक्ष्य। 2030 तक गैर जीवाश्म ईंधन आधारित पर 40 प्रतिशत संचित विद्युत स्थापित करने की क्षमता करना। अतिरिक्त वन व वृक्षारोपण के माध्यम से 2030 तक ढाई से तीन बिलियन टन कार्बन सिंक करना। आर्थिक समृद्धि हेतु जलवायु अनुकूलन व स्वच्छतर मार्ग का अनुसरण करना। ये हमारे राष्ट्रीय कार्य योजना के तहत शामिल किए गए हैं ऐसे विषय। वर्तमान समय में वैश्विक वायुमंडल चौकसी स्टेशनों की संख्या कितनी है? बत्तीस है। अल्जीरिया, ब्राज़ील, केन्या में वैश्विक वायुमंडल चौकसी स्टेशन स्थापित किए गए हैं, जबकि भारत में यह अभी स्थापित नहीं हुए हैं। उल्लेखनीय है कि मई 2011 में हिमाचल प्रदेश और विश्व बैंक के बीच हुए उत्सर्जन ह्रास क्रय समझौते पर हस्ताक्षर हिमाचल के सहायक मुख्य सचिव वन श्री सुदरी सुदीप्तो राय तथा विश्व बैंक के उप राज्य निदेशक deputy country director Hubert no जोसरेन ने किए थे। झारखंड राज्य में संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी की सहायता से राज्य जलवायु परिवर्तन केंद्र स्थापित किया गया। यह जलवायु परिवर्तन पर राज्य सरकार को परामर्श प्रदान करता है। इसके मुख्य कार्य क्या हैं? विभिन्न हितधारकों के प्रयोग हेतु जलवायु परिवर्तन संबंधी ज्ञान सामग्री का निर्माण, जलवायु परिवर्तन संबंधी समस्याओं पर कार्य कर रहे अन्य संगठनों के साथ नेटवर्क बनाना, जन जागरूकता बढ़ाने हेतु सरकारी अधिकारियों के क्षमता विकास में सहयोग करना। जलवायु परिवर्तन पर झारखंड कार्य योजना 2013 से लेकर 2014 में प्रकाशित हुई। इसका उद्देश्य था पर पर्यावरणीय संधारिता सुनिश्चित करते हुए गरीबी उन्मूलन एवं रोजगार को बढ़ाने का लक्ष्य प्राप्त करना था। कार्य योजना विकसित करने की प्रक्रिया की शुरुआत जो है यूएनडीपी की सहायता से मई 2011 में प्रारंभ की गई थी। तो किसकी सहायता से? यूएनडीपी के। झारखंड जलवायु परिवर्तन कार्य योजना रिपोर्ट 2014 के अनुसार पर्यावरण संवेदनशीलता के मामले में सरायकेला खरसावां जिला जो है शीर्ष पर है। इसका स्कोर जो है 0.78 है। इसकी सुभेद्यता को दर्शाता है। मापन जो है माइनस एक से लेके प्लस वन, यानी माइनस वन से लेके प्लस वन के पैमाने पर किया जाता है, जो क्रमशः कम से अधिक सुभेद्यता को दर्शाता है।
21 जुलाई 2018 को तत्कालीन पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय डॉक्टर हर्षवर्धन ने चांदनी चौक दिल्ली में एक अत्याधुनिक वायु गुणवत्ता एवं मौसम पूर्वानुमान प्रणाली सफ़र का अनावरण किया। सफ़र का पूर्ण रूप है system of air quality and weather forecasting and research. System of air quality and weather forecasting and research, इसका सफ़र का फुल फॉर्म है, याद कर लीजिए। आइए अपने क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा हमारा फर्स्ट, भारत की जलवायु परिवर्तन पर प्रथम राष्ट्रीय क्रिया योजना प्रकाशित हुई 2008, 2012, 2014, 2015। तो इसका आंसर है आपका 2008। जून 2008 में तत्कालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने जलवायु परिवर्तन पर भारत की प्रथम राष्ट्रीय क्रिया योजना को जारी किया था। क्वेश्चन नंबर टू है, निम्नलिखित में से कौन कौन सा भारत सरकार की जलवायु कार्य योजना क्लाइमेट एक्शन प्लान के आठ मिशनों में सम्मिलित नहीं किया गया था? सौर शक्ति, आणविक ऊर्जा, अपशिष्ट से ऊर्जा परिवर्तन, वन रोपण। तो इसका आंसर है बी, आणविक ऊर्जा को जो है आठ मिशनों में शामिल नहीं किया गया था। क्वेश्चन नंबर है थर्ड, राष्ट्र सॉरी जलवायु परिवर्तन पर भारत की प्रथम राष्ट्रीय कार्य योजना कब लोकार्पित की गई? 2000 में, 2008 में, 2012 में, 2015 में। तो इसका आंसर है बी, 2008 में की गई थी। डिटेल देख लेते हैं। जलवायु परिवर्तन पर भारत की प्रथम राष्ट्रीय कार्य योजना 30 जून 2008 को लोकार्पित की गई। इस कार्य योजना को जारी करने का उद्देश्य क्या था? जलवायु परिवर्तन के बढ़ते दुष्प्रभावों को कम करना। गौरतलब है कि जलवायु परिवर्तन के कारण कृषि, खाद्य सुरक्षा को खतरा पहुंचने के साथ ही समुद्री जल का स्तर भी बढ़ रहा था। प्राकृतिक आपदाओं की तीव्रता हो रही थी, प्रजातियों का लुप्त होना, वेक्टर जनित बीमारियों की घटनाएं दिनों दिन बढ़ती जा रही थी। क्वेश्चन नंबर फोर है, राष्ट्रीय हरित मिशन भारत निम्नलिखित में से किस किस राज्यों में मौजूदा वनों वनों का घनत्व में सुधार करने के उद्देश्य से भारत सरकार द्वारा शुरू की गई? झारखंड, मध्य प्रदेश, इन दोनों राज्यों में, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर है ए, झारखंड में। एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन कार्य योजना के तहत रेखांकित आठ मिशनों में से एक मिशन राष्ट्रीय हरित भारत मिशन वनों के उस प्रभाव को स्वीकार करता है जिसका जलवायु परिवर्तन शमन, वन पर निर्भर समुदायों की खाद्य सुरक्षा, जल सुरक्षा, जैव विविधता संरक्षण एवं आजीविका पर सुरक्षा के जरिए पर्यावरण को बेहतर बनाने पर पड़ता है। अक्टूबर 2015 में राष्ट्रीय ग्रीन इंडिया मिशन को ग्रीन इंडिया मिशन की राष्ट्रीय कार्यकारी परिषद की द्वितीय बैठक में देश के चार राज्यों ने, कितने राज्यों ने? चार राज्यों ने मिजोरम, मणिपुर, केरल, झारखंड द्वारा प्रस्तावित संभावित योजनाएँ एवं संचालनों की वार्षिक कार्य योजना को मंजूरी दी गई। क्वेश्चन नंबर है फाइव, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत के राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन कार्य योजना के आठ मिशनों में शामिल नहीं है? सौर शक्ति, वनीकरण, नाभिकीय शक्ति, अपशिष्ट से ऊर्जा परिवर्तन। तो इसका आंसर है आपका सी, नाभिकीय शक्ति। क्वेश्चन नंबर है सिक्स, किसके सहयोग से झारखंड द्वारा जलवायु परिवर्तन जलवायु केंद्र स्थापित किया गया? विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ, एमनेस्टी इंटरनेशनल, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम। तो इसका आंसर है आपका सी, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम, जिसे हम यूएनडीपी कहते हैं, United Nation Development Programme. Question number है सेवन, जलवायु परिवर्तन पर झारखंड कार्य योजना किस वर्ष प्रकाशित हुई? 2013, 2014, 2015, 2011। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका तेरह एवं चौदह दोनों में प्रकाशित हुई थी। मेनली आपका आंसर होगा जलवायु परिवर्तन पर झारखंड कार्य योजना वर्ष 2013 एवं 14 में प्रकाशित हुई। इसका उद्देश्य था पर्यावरणीय धारणीयता सुनिश्चित करते हुए गरीबी उन्मूलन और रोजगार बढ़ाने का लक्ष्य प्राप्त करना था। कार्य योजना विकसित करने की शुरुआत जो है यूएनडीपी की सहायता से मई 2011 में प्रारंभ की गई थी। अभिष्ट राष्ट्रीय निर्धारित अंशदान इंटरनेशनल डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन पद को कभी-कभी समाचारों में किस संदर्भ में देखा जाता है? युद्ध प्रभावित मध्य पूर्व के शरणार्थियों के पुनर्वास के लिए यूरोपीय देशों द्वारा दिए गए वचन, जलवायु परिवर्तन का सामना करने के लिए विश्व के देशों द्वारा बनाई गई कार्य योजना, एशियाई अवसंरचना निवेश बैंक की स्थापना करने में सदस्य राष्ट्रों द्वारा किया गया पूंजी अंशदान, धारणीय विकास के लक्ष्यों के बारे में विश्व के देशों द्वारा बनाई गई कार्य योजना। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका बी। एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। अभिष्ट राष्ट्रीय निर्धारित अंशदान जलवायु परिवर्तन का सामना करने के लिए विश्व के देशों द्वारा बनाई गई कार्य योजना है। जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र संरचना सम्मेलन को सौंपे गए अभिष्ट राष्ट्रीय निर्धारित योगदान के तहत भारत ने अनेक घोषणाएँ की हैं। भारत की कार्य योजना के तहत आईएनडीसीसी के लक्ष्यों में वन एवं वृक्ष लगाकर कार्बन सिंक को बढ़ावा देना, प्रदूषण उपशमन, स्वच्छ ऊर्जा विशेषकर नवीकरण ऊर्जा को बढ़ावा देना, ऊर्जा दक्षता को बढ़ावा देना इत्यादि शामिल है। क्वेश्चन नंबर है नाइन, झारखंड जलवायु परिवर्तन कार्य योजना रिपोर्ट 2014 के अनुसार सबसे संवेदनशील जिला कौन सा है? तो ये आपका सरायकेला खरसावां है। इसका आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर है टेन, निम्नलिखित में से किस देश में विश्व के तापमानों पर आंकड़े इकट्ठा करने के लिए वैश्विक वायुमंडल चौकसी स्टेशन स्थापित नहीं किया गया? अल्जीरिया में, ब्राजील में, केन्या में, भारत में। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, भारत में। वर्तमान समय में वायु वैश्विक वायुमंडल चौकसी स्टेशनों की संख्या कितनी है? तो थर्टी टू है। अल्जीरिया, ब्राजील, केन्या में वैश्विक वायुमंडल चौकसी स्टेशन स्थापित किए गए, जबकि भारत में यह अभी स्थापित नहीं किया गया है। क्वेश्चन नंबर है इलेवन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन मई 2011 में विश्व बैंक के साथ उत्सर्जन ह्रास क्रय समझौते के बारे में सही नहीं है? समझौते पर हस्ताक्षर विश्व बैंक और भारत सरकार के द्वारा किया गया। यह समझौता 10 वर्ष के लिए लागू रहा। समझौता हिमाचल प्रदेश की एक परियोजना के लिए कार्बन क्रेडिट सुनिश्चित करने के लिए। समझौते के अनुसार एक टन कार्बन डाइऑक्साइड क्रेडिट इकाई के समतुल्य होगी। तो इसका आंसर होगा आपका ए। मई 2011 में हिमाचल प्रदेश और विश्व बैंक के बीच हुए उत्सर्जन ह्रास क्रय समझौते पर हस्ताक्षर किए गए। अन्य तीनों कथन सही हैं। क्वेश्चन नंबर है ट्वेल्व, निम्नलिखित दशाओं में से कौन वैश्विक ताप के असर को इंगित करता है? हिमानी का पिघलना, सागरी तल में उत्थान, मौसमी दशाओं में परिवर्तन, ग्लोबली ग्लोबीय तापमान में वृद्धि। सही उत्तर का चयन कीजिए। तो इसका आंसर है डी। सभी आंसर सही हैं। वैश्विक ताप के वैश्विक तापन से क्या होगा? इन सभी में परिवर्तन होगा। क्वेश्चन नंबर है थर्टीन, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? प्रथम विश्व जलवायु सम्मेलन उन्नीस सौ उन्यासी में हुआ। प्रथम पृथ्वी शिखर सम्मेलन एजेंडा ट्वेंटी वन आया पृथ्वी शिखर सम्मेलन में। पृथ्वी शिखर सम्मेलन प्लस फाइव उन्नीस सौ सत्तानवे में हुआ। कार्बन व्यापार मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में हुआ। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। डी ऑप्शन सही नहीं है। प्रथम विश्व जलवायु सम्मेलन जो है 1979 में हुआ था। प्रथम पृथ्वी शिखर सम्मेलन जो उन्नीस सौ बानवे में हुआ था, उसमें जो है एजेंडा 21, यूनेप ट्रिपल एस सी, यूनेप ट्रिपल एस सी जैसी चीज़ें निकल कर आई, निकल कर आई। पृथ्वी शिखर सम्मेलन जो प्लस फाइव हुआ वो जो है उन्नीस सौ संतानवे में हुआ। प्लस फाइव का मतलब बानवे में पाँच जोड़ेंगे तो सत्तानवे हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं, फोर्टीन है। जुलाई 2018 में निम्न में से किसके द्वारा सफर वायु गुणवत्ता एवं मौसम पूर्वानुमान प्रणाली का उद्घाटन किया गया? रविशंकर प्रसाद, पीयूष गोयल, डॉक्टर हर्षवर्धन, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, डॉक्टर हर्षवर्धन के द्वारा जो है सफर का उद्घाटन किया गया। एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। 21 जुलाई 2018 को तत्कालीन पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री जो है डॉक्टर हर्षवर्धन ने चांदनी चौक दिल्ली में एक अत्याधुनिक वायु गुणवत्ता एवं मौसम पूर्वानुमान प्रणाली सफर का अनावरण किया। सफर का पूर्ण रूप क्या है? System of air quality and weather forecasting and research. Next question को देख लेते हैं। फ्रेंड्स, अब हमारा आ गया नया चैप्टर, इसको हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching friends.